अनोखा उपहार। शुक्रवार को अनुपम पाठशाला से घर आया और बिस्तर पर लेट गया। वह बहुत उदास था। अनुपम, माँ ने आवाज़ लगाई, अनुपम, आज खाना नहीं खाना है क्या? भीतर आओ, खाना ठंडा हो रहा है। अनुपम बेमन से खाना खाने लगा। माँ के बहुत पूछने पर बोला,
माँ, रविवार को राघव का जन्मदिन है। उसने हमें अपने घर बुलाया है। माँ, सब दोस्त उसे कीमती उपहार देने की बात कर रहे थे। मैं उसे क्या दूँ? मेरे पास तो <laughs>
यह सुनकर माँ की आँखों में भी आँसू भर आए। वह कुछ क्षण तक चुप रही, फिर प्यार से बोली, अनुपम, तुमने अपने घर में लगे पौधे देखे हैं ना? क्यारी में चमेली के कई पौधे फूट आए हैं, कुछ में तो कलियाँ भी निकल आई हैं। क्यों ना इन्हीं में से एक दो पौधे राघव को दे दें। मेरे पास तो नए गमले भी हैं। राघव तो तुम्हारा अच्छा दोस्त है। अनुपम खुश होकर बोला,
ठीक है माँ, मैं अभी चमेली के पौधे ले आता हूँ।
माँ ने एक नया गमला लिया, उस पर फूल पत्ते बनाए। अनुपम अपने रंग ले आया। उसने फूल पत्तों में रंग भर दिया। गमला बहुत सुंदर दिख रहा था। माँ ने चमेली के दो पौधे निकाले, नए गमले में मिट्टी डाली, दोनों पौधे गमले में लगाकर थोड़ा सा पानी डाल दिया। चमेली की पीली पीली कलियाँ नन्हे पौधों से झांक रही थी। गमला बहुत सुंदर लग रहा था। रविवार को अनुपम राघव के घर पहुँचा। राघव का घर सजा हुआ था और रंग बिरंगी रोशनी से जगमगा रहा था। वहाँ बहुत से अतिथि आए हुए थे। राघव सबसे बातचीत करने में व्यस्त था, पर बार बार दरवाजे की तरफ़ भी देख रहा था। वह किसी के आने की प्रतीक्षा कर रहा था। सभी मित्र एक साथ बैठे हुए थे। अनुपम को आते हुए देखकर राघव बहुत खुश हुआ और बोला,
अरे, तुमने तो बहुत देर कर दी। हम कब से तुम्हारी प्रतीक्षा कर रहे हैं।
आओ, सब इधर बैठे हैं।
अनुपम ने मेज पर रखे उपहारों के डिब्बे देखे और धीरे से अपने हाथ आगे बढ़ा दिए। जन्मदिन की बधाई मेरे अच्छे दोस्त, बहुत बहुत बधाई। राघव ने गमला पकड़ा, उसे इधर उधर घुमाया और बोला, कितना प्यारा पौधा लाए हो तुम, इसमें तो फूल भी निकल रहे हैं। ऐसा अनोखा उपहार तो मुझे कभी किसी ने नहीं दिया। अनुपम मुस्कुराया, उसे लगा चमेली के फूल भी मुस्कुरा रहे हैं।